नमस्कार, वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है। पेश हैं आज की प्रमुख खबरें। कोल आवंटन मामले में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहनसिंह आरोपी। दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने बुधवार को कोल आवंटन घोटाले में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहनसिंह को भी आरोपी बनाने का आदेश दिया है। अदालत ने मनमोहनसिंह को इस संबंध में एक नोटिस भी जारी किया है। उन्हें 8 अप्रैल को कोर्ट में पेश होना होगा। इस मामले में पूर्व कोयला सचिव पीसी परब और उद्योगपति कुमार मंगलम बिरला समेत 3 अन्य को भी नोटिस जारी किया गया है। दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि मनमोहनसिंह को कांग्रेस की पापों की सजा चुकाना पड़ रही है। कांग्रेस ने कहा कि अदालत के समन मिलने से कोई दोषी नहीं हो जाता। अंजलि दमानिया ने आम आदमी पार्टी से इस्तीफा दिया। आम आदमी पार्टी में मचे बवाल के बीच वरिष्ठ नेता अंजलि दमानिया ने बुधवार को पार्टी से इस्तीफा दे दिया। महाराष्ट्र में आपकी प्रमुख अंजलि के इस्तीफे से पार्टी में हड़कंप मच गया है। अंजलि ने ट्वीट कर कहा कि मैं आप में बकवास करने नहीं आई थी, मैंने उस पर भरोसा किया और सिद्धांतों पर अरविंद का साथ दिया, खरीद फरोख्त में नहीं। गौरतलब है कि अंजलि दमानिया ने प्रशांत भूषण पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा था कि प्रशांत नहीं चाहते थे कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी को जीत मिले। मार्कंडेय काटजू के खिलाफ निंदा प्रस्ताव। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को ब्रिटिश एजेंट और नेताजी सुभाष चंद्र बोस को जापानी एजेंट करार देने की आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश मार्कंडेय काटजू के खिलाफ बुधवार को राज्यसभा में सर्वसम्मति से निंदा प्रस्ताव पारित कर इसकी कड़ी भर्त्सना की गई। सभापति हामिद अंसारी ने इस संबंध में एक प्रस्ताव पढ़ा जिसमें काटजू द्वारा राष्ट्रपिता और नेताजी के बारे में की गई आपत्तिजनक टिप्पणी की निंदा की गई। IS आतंकवादियों ने बच्चे को बनाया कातिल। आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट अब मासूमों को भी अपनी पैशाचिक करतूतों में शामिल कर रहा है। मंगलवार को IS की ओर से जारी एक वीडियो में एक बच्चे को फिलिस्तीनी बंधक को गोली मारते दिखाया गया है। वीडियो में मारा गया व्यक्ति इजरायली जासूस था। ऑनलाइन पोस्ट किए गए इस 13 मिनट के वीडियो में एक आतंकवादी और एक बंधक को दिखाया गया है। पहले बंधक को एक कमरे में बैठा दिखाया गया है। वह बताता है कि उसे इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद में कैसे भर्ती किया गया, कैसे ट्रेनिंग दी गई। बंधक बताता है कि उसके पिता और भाई ने उसका हौसला बढ़ाया। वीडियो में बंधक नारंगी रंग का जंप सूट पहने घुटनों के बल बैठा है। बच्चा आगे बढ़ता है और 9 mm की बंदूक से उसके सिर पर गोली चला देता है। इसके बाद बंधक जमीन पर गिर जाता है। ये थे अब तक के मुख्य समाचार। और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी वेबसाइट www.webdunia.com। नमस्कार।